हाय गाइस, आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कि 5 ema setup में कौन से वो छोटे मॉडिफिकेशंस करके आप अपनी विनिंग प्रोबेबिलिटी को बढ़ा सकते हो, साथ ही साथ जो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है वो भी अच्छे से मैनेज हो जाए। तो वो तमाम चीज़ें इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ कि आप कैसे कौन से छोटे मॉडिफिकेशंस को करके आप अपने ट्रेडिंग स्टाइल को 5 EMA strategy के बेसिस पे अच्छा कर सकते हो। यहाँ पे देखते हैं दिन की शुरुआत कहाँ पे होती है। ये देखोगे तो गैप अप ओपनिंग होता है। गैप अप ओपनिंग के बाद नीचे से थोड़ा सा रिजेक्शन भी आता, मार्केट नीचे तो आया लेकिन उसके बाद यहाँ से रिजेक्शन देखने को मिलता है। तो एक तरीके से बेसिकली कि ये बुल ट्रैप है, क्योंकि आगे आप देखोगे तो मार्केट में लोगों को लगेगा कि यहाँ से ऊपर चलने वाला है तभी नीचे इतना बड़ा रिजेक्शन आया है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अगला एक कैंडल या उसके बाद नेक्स्ट कैंडल बनते ही पता चल गया कि ऊपर से अब सेलिंग प्रेशर आ रहा है, क्योंकि विक जो है ऊपर की तरफ बनना चालू हो गया। और वैसे भी ये गैप इतना ज़्यादा है तो वो इसको नीचे की तरफ ड्रैग ज़रूर करेगा थोड़ा सा, क्योंकि ये गैप वाला जिन लोगों का प्रॉफिट हो गया वहाँ प्रॉफिट बुकिंग तो ज़रूर आएगी। तो जो लोग बायर्स थे यहाँ पे, थोड़ा और ऊपर मार्केट गया गैप अप ओपनिंग के बाद में तो उनको प्रॉफिट होने लगा, प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो मार्केट नीचे आएगा और हमें इसी रिवर्सल का फ़ायदा उठाना होता है 5 EMA strategy के अंदर। तो यहाँ पे हमारी पहली एंट्री जो बनती है वो इस कैंडल पे बनती है। 9:25 वाली कैंडल है, उसको ब्रेक कर दिया 9:30 वाली कैंडल ने, यानी कि लो ब्रेक होने पर एंट्री लेते हैं। जो लोग नए हैं उनको बता दूं, कोई भी कैंडल 5 EMA को टच करे बगैर ऊपर बन जाता है तो उसका लो जैसे ही ब्रेक होगा हम एंट्री ले लेते हैं। और यहाँ पे देखोगे ये वाली जो कैंडल है 9:25 वाली, ये सबसे आखिरी कैंडल है जो बहुत ही ऊपर बनी है और उसके बाद इसका लो ब्रेक हुआ है। 3-4 कैंडल अगर ऊपर बन जाती है बिना टच किए हुए तो सबसे लास्ट की जो कैंडल होती है उसका लो ब्रेक होने का हम वेट करते हैं। तो यहाँ पे ये सबसे लास्ट कैंडल जिसका लो इसने ब्रेक किया है। तो यहाँ पे हमारी जब एंट्री बनती है तो स्टॉप लॉस क्या होगा, स्टॉप लॉस हमारा होगा इसी कैंडल का, अलर्ट कैंडल का हाई या फिर डे हाई। तो डे हाई यहाँ पे क्या है, अलर्ट कैंडल का हाई अगर देखोगे तो डे हाई जो उसकी नेक्स्ट कैंडल है उससे थोड़ा सा नीचे है, तो हम सेफ साइड होते हुए हम डे हाई को अपना स्टॉप लॉस रखेंगे, ना कि अलर्ट कैंडल का स्टॉप लॉस। ठीक है, कहा यह जाता है कि अलर्ट कैंडल को रखो, लेकिन वो तब जब अलर्ट कैंडल का ही हाई जो है वो डे हाई हो या स्विंग हाई हो। यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल का हाई जो है हमारा डे हाई है, इसीलिए इसी के हाई को स्टॉप लॉस रखा गया, जो कि तकरीबन 68 पॉइंट का स्पॉट के चार्ट पे है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो वन इस टू टू का टारगेट मीट करने के बाद, यानी कि यहाँ पे देखो मार्केट वन इस टू टू तक आता है और उसके बाद यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ रिवर्स कर जाता है। रिवर्स करने के बाद आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट होता है कौन से पॉइंट पे, ग्यारह बजकर पचास मिनट पे। ठीक है, तो अगर आप वन इस टू टू के टारगेट से सेटिस्फाई हो जाते तो यहाँ पे आप निकल के अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते थे। क्योंकि मैं फॉरवर्ड टेस्टिंग कर रहा हूँ तो मैं पूरा आपको दिखाऊंगा कि जब तक वन इस टू थ्री नहीं मिल जाता तब तक हम मार्केट से बाहर नहीं निकलेंगे और वन इस टू वन में भी हम नहीं निकलेंगे। लेकिन हाँ, लिखेंगे ज़रूर ताकि हमें पता रहे कि कौन सा रिस्क रिवॉर्ड रेशो इस स्ट्रैटेजी में अच्छे से काम करता है, और यही हमारे किसी भी टेस्टिंग का एक आउटकम निकालने का तरीका होना चाहिए कि आप देखो जो भी आपका मैक्सिमम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वन इस टू थ्री, अगर उससे नीचे रखते वन इस टू टू रखते वन इस टू वन रखते तो क्या रिजल्ट निकल के आता। तो एस एल यहाँ पे ये निकल के आता है ग्यारह पचास पर ये एस एल हिट होगा और 68 पॉइंट हमारे यहाँ पे जाते हैं। अब कई लोग इसमें कमेंट करके बताएंगे कि सर इसमें ये ऐड कर दो, इसमें प्राइस एक्शन ऐड कर दो, इसमें ए डी एक्स ऐड कर दो, बिल्कुल कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंगली इसमें अलग-अलग चीज़ें फ़िल्टर लगा के आप stocks को फ़िल्टर कर सकते हो या इंडेक्स को प्रॉपर ट्रेडिंग जो है कर सकते हैं। लेकिन मेरा पर्पस क्या है कि मैं आपको इसी स्ट्रेटजी को नेकेड टेस्ट करके दिखाऊं, बिना किसी एडिशनल कॉन्फर्मेशन के, बिना किसी प्राइस एक्शन को देखे हुए। हमें ये देखना है कि विदाउट एनी अदर सपोर्ट अगर हम इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करते हैं तो क्या आउटकम आता है। ठीक है, ये मुझे भी पता है कि आप प्राइस एक्शन लगा दोगे तो और इम्प्रूव हो जाएगा, आप कोई इंडिकेटर लगा दोगे तो और इम्प्रूव हो जाएगा, लेकिन क्या मैं बिना कुछ लगाए हुए सिर्फ इसी लाइन के बेसिस पे ट्रेड ले सकता हूँ, ये जानना इंपॉर्टेंट है इस टेस्टिंग का जो फाइनल पर्पस है। तो उसी को फुलफिल करने के लिए आप इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। और प्लीज़ इस चीज़ को लेके आप कमेंट अगर करते हैं तो फिर मैं वहाँ पे आपको सपोर्ट नहीं कर पाऊँगा। रीज़न मैं इसको नेकेड टेस्ट कर रहा हूँ। आगे आते हैं, दोबारा से एंट्री हमें मिलती है, येस आंसर है येस। यहाँ पे ये देखो फिर से एंट्री मिल जाती है और ये एंट्री इस कैंडल के लो ब्रेक होने पे होगा। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ, ये देखो। और यहाँ पे आप क्या करोगे सर, इसको स्टॉप लॉस रखोगे, अलर्ट कैंडल तो यही है चौंतीस पॉइंट का, answer is no. Day high अब हमारा पिछला कैंडल देखो, ये थोड़ा सा ऊपर है और यही डे हाई है आज का देखोगे तो। तो हम क्या करेंगे, इस डे हाई को स्टॉप लॉस बनाएंगे, ठीक है, ना कि हम अलर्ट कैंडल के हाई को। तो डे हाई कौन सा वाला था, let me check this one, yes 43 points का, ठीक है। और अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, वन इस टू थ्री का टारगेट जो है एक्सपेक्ट करेंगे। और यहाँ पे हम नीचे जाते हैं तो ये देखो, ये इस जगह पे मैं इसको एग्जैक्टली सेट करके दिखाता हूँ, यहाँ पे हमें वन इस टू थ्री मिल गया है। This is the point, yes, तकरीबन 130 पॉइंट के आसपास स्पॉट के चार्ट पे। उसके बाद मार्केट देखो फिर यहीं से रिवर्स होके ऊपर गया और उसके बाद फिर से नीचे गिरा। तो क्या हमें दोबारा से ट्रेड लेना चाहिए? Answer is no. तो पहला ट्रेड लिया हमने 68 पॉइंट का, हमने स्टॉप लॉस दिया। दूसरा ट्रेड लिया हमने, मार्केट से 130 पॉइंट ले लिया। यही है हमारी समझदारी कि भाई देना है तो छोटा देना है और लेना है तो बड़ा लेना है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे एंट्री मैंने मई ट्वेंटी थर्ड का दोनों, मई एटीन्थ का सॉरी दोनों कर दिया है। नौ तीस वाली बारह बजे वाली कैंडल, यहाँ पे देखोगे 68 पॉइंट का स्टॉप लॉस, 129 पॉइंट का हमारा टारगेट आज के दिन में। तो ये बैक टू बैक रिकॉर्ड करता जा रहा हूँ मैं। डैशबोर्ड में आके अगर आप देखोगे, यहाँ पे जूम कर देता हूँ, ये देखो। और अभी मैं आपको मॉडिफिकेशन बताने वाला हूँ कि क्या मॉडिफिकेशन हमने यहाँ पे ऑब्जर्व किया है। तो ये देखोगे 26 ट्रेड हो चुके हैं आज तक, उसमें से हमारे 17 स्टॉप लॉसेस हैं, 9 में टारगेट है और अभी भी हम गेन में हैं 685 पॉइंट का स्पॉट के चार्ट पे। प्रीमियम में देखें तो इसका हाफ, क्योंकि हम एटीएम में वो कर, डील करते हैं, तो यहाँ पे प्रीमियम पॉइंट्स हमारे इसका हाफ हो जाएगा 342। अमाउंट में देखोगे तो आठ हज़ार पाँच सौ बासठ।
और ब्रोकरेज हटाने के बाद अगर आप देखोगे तो 6,742। अब एक लॉट को बाई करने के लिए तकरीबन सात साढ़े सात हज़ार रुपये लगते हैं और उस पे बेसिस पे अगर आप इतना गेन आप लेते हो तो परसेंटेज वाइज आपका 96% बनता है, यानी ऑलमोस्ट आपका कैपिटल डबल हो चुका है और उसी के पास में मार्केट जो है आपके कैपिटल को सस्टेन करा रहा है। ये नीचे अभी जा नहीं रहा है उतना, ना ही ये ऊपर जा रहा है, तो मतलब ऑलमोस्ट 95 96 इसी के आसपास में ये घूम रहा है, ठीक है, ओके। इसके अलावा अब आपको बताता हूँ कैच क्या है यहाँ पे। नंबर वन, मैंने क्या किया था यहाँ पे, अ, आपको पता है कि डे हाई अगर पास में है तो उस डे हाई के हाई को ही मैंने क्या बनाया, स्टॉप लॉस बनाया। पहला अपडेट, ये ध्यान रखना, जब भी डे हाई पास में हो, अ, पाँच दस पॉइंट के गैप पे ही हो, तो आप हमेशा क्या करो कि डे हाई को ही अपना स्टॉप लॉस बनाओ, ना कि अलर्ट कैंडल के हाई को। सेकंड अपडेट ये है, जब भी आप एक्सपायरी पे ट्रेड कर रहे हैं, मान लो आज के दिन आप ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, तो आज ही के डेट का स्ट्राइक प्राइस आप मत चूज करो, आप इससे अगले वीक का स्ट्राइक प्राइस चूज कर लो, ताकि आपको डेल्टा का इंपैक्ट नहीं आएगा उतना बड़ा। अगर आप आज का करोगे तो डेल्टा इंपैक्ट बहुत ज़्यादा होगा। आप मान के चलो 12 बजे के बाद कर रहे हो तो और ज़्यादा डेल्टा का इंपैक्ट होगा, मतलब आपका प्रीमियम जल्दी से डीके करेगा। तो उसी इंपैक्ट से बचने के लिए जब कभी भी आपको लगता है कि भाई हम बिल्कुल एक्सपायरी के नज़दीक आ गए हैं, तभी आप स्विच कर जाओ अगले, अ, वीक के एक्सपायरी वाले डेट के स्ट्राइक प्राइस पे। उससे एक नुकसान है कि आपको लॉट जो है थोड़ा महँगा मिलेगा, लेकिन आप सेफ तो रहेंगे, आप सेफ साइड में प्ले करेंगे, ठीक है। और ऐसा तब ज़्यादा करना चाहिए जब आप बिल्कुल थर्सडे को ट्रेड कर रहे हो। थर्सडे को सेम डेट का लेके आप ट्रेड ना करें, क्योंकि आप गैम्बलिंग नहीं कर रहे हैं, आप एक कंसिस्टेंट ट्रेडर हैं और इसके लिए ज़रूरी है कि आप एक अच्छा खासा, अ, गैप मेंटेन करके रखें एक्सपायरी से और अपने ट्रेडिंग डे से, ठीक है जी। सो ये दो अपडेट आपको देना चाह रहा था। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना, क्योंकि इससे सपोर्ट मिलता है और, और भी वीडियोज़ आपको बनाने के लिए मन करता है। और अगर चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। एंड अगर आप मेरे लाइव क्लास का पार्ट बनना चाहते हो, WhatsApp का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं एंड फिर लाइव क्लास को ज्वाइन करके सीखिए मेरे साथ, ठीक है। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always.